अभी हम करने जा रहे हैं 8th Class के लिए chapter number 6 Squares And Square Root। Exercise है 6.4 और इसका क्वेश्चन नंबर है ये 4। क्या है इसमें देखिए, find the least number which must be subtracted from each of the following numbers so as to get a perfect square. आपको वो सबसे छोटा नंबर पता करना है जो कि इन नंबरों में से माइनस किया जाए कि जो आंसर मिले वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो। Also find the square root of the perfect square so obtain. और हमें इसके साथ साथ फिर जो नंबर हमें परफेक्ट स्क्वायर मिला है उसका स्क्वायर रूट भी हमें गेट करना है। ठीक है, समझ में आया आपको? हमें वो नंबर गेट करना है जो इसमें से माइनस करें तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाए। एक तो वो हमारा आंसर होगा। सेकंड, फिर हमें माइनस करने पर जो वैल्यू आती है वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर, और उस परफेक्ट स्क्वायर नंबर का फिर हमें स्क्वायर रूट गेट करना है, उसका स्क्वायर रूट क्या होगा। तो चलिए करते हैं, आसान है। हम इसमें इस्तेमाल करेंगे डिवीजन मेथड का, स्क्वायर रूट निकालने के डिवीजन मेथड का। Let us do. तो अब हम निकालेंगे स्क्वायर रूट 402 का। कैसे भला? इस डिवीजन मेथड से। पेयर बनाएंगे पीछे से, ठीक है। यहाँ दो आ रहा है, दो आ रहे हैं डिजिट्स, इसमें सिर्फ एक डिजिट है। पीछे से जब बना रहे हैं तो आप कौन सा नंबर है खुद उसी को उसी से मल्टीप्लाई करने पर इससे छोटी वैल्यू तक आए। तो टू टू जा फोर होता है, छोटी या बराबर आ जाए तो टू टू जा फोर, तो टू लेंगे, टू टू जार फोर, फोर माइनस फोर हुआ जीरो, जीरो टू हम उतार लेंगे, टू में टू ही ऐड करना है फोर। अब क्या होगा, इसके अंदर क्या लेकर के आए कि वैल्यू इससे छोटी आए। वन लेंगे तो फोर्टी वन बनेगा जो कि बड़ी वैल्यू है, तो जीरो जा ही पर ही जाएगा, तो ये जीरो आ गया और फिर माइनस किया टू माइनस जीरो टू, तो टू वो स्मॉलेस्ट नंबर है। So the required smallest number is equal to two हो गया। ठीक है, अब इसके बाद हमें क्या करना है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर गेट करना है। इसमें से टू माइनस किया तो फोर हंड्रेड आया, तो स्क्वायर रूट ऑफ फोर हंड्रेड यही नंबर होगा जो यहाँ पर आया है, ट्वेंटी। डन, आपका आंसर हो गया। एक आंसर नंबर वन ये हुआ इस पार्ट के लिए, एक आंसर नंबर टू ये वाला हुआ। स्क्वायर रूट भी पता करना था, वो स्मॉलेस्ट नंबर भी पता करना था जो कि इसमें से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। ठीक है, ओके, इसी तरीके से आगे के सम्स भी है। अब है नाइनटीन एटी नाइन, पेयर बनाया, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव तो बड़ी वैल्यू हो गई, फोर लेंगे और उसको उसी से मल्टीप्लाई करके ये देखना होता है। तो फोर लिया हमने, फोर फोर जार sixteen, nine minus six three, eighty nine मैंने उतार लिया। फोर में फोर ही प्लस करेंगे बना एट, ठीक है, फोर में फोर प्लस किया बना एट। अब हमें नहीं पता यहाँ क्या नंबर आएगा, जो नंबर आएगा एक बार के लिए वो छोड़ देते हैं, एक डिजिट यहाँ पे छोड़ी, बचा यहाँ पर थर्टी एट। एट की टेबल में थर्टी एट कितने पर डिवाइड हो रहा है, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, वो तो बड़ी वैल्यू होगी फोर्टी थर्टी एट से, तो फोर पे एट एट्टी फोर को फोर से करेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन, वन फोर एट जा thirty two, one thirty three, three thirty six. छोटी वैल्यू है, बड़ी आती तो फिर हम फोर की बजाय फिर थ्री लेके देखते। फोर लिया यहाँ पर और यहाँ पर भी फोर लिया, नाइन माइनस सिक्स आया थ्री, एट माइनस थ्री आया फाइव। अब ये फिफ्टी थ्री फालतू नंबर है, अगर ये फिफ्टी थ्री इसमें से माइनस कर दें तो जो नंबर आएगा वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा। तो required smallest number is equal to fifty three हुआ, और फिर नाइनटीन एटी नाइन में से फिफ्टी थ्री माइनस करेंगे, nine minus three six, eight minus five three, nineteen thirty six, right. और अब इसका जो Square Root है वही होगा जो कि यहाँ पर है फोर्टी फोर। अगर टीचर कह दे कि निकाल कर दिखाओ इसी मेथड से, तो आप ये निकाल के दिखा दीजिए, इतने से नहीं तो काम बनने बन ही चुका है। ठीक है, ये पार्ट हो गया, सारे पार्ट्स हम ऐसे ही निकालने वाले हैं। Third part three two five zero, pair बनाया, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, बड़ी वैल्यू है, फाइव पे जाएंगे, फाइव फाइव जा twenty five, twelve minus five seven, two minus two zero, लिखने की ज़रूरत नहीं है। पेयर उतार लिया हमने नीचे, सेवन फिफ्टी आया, फाइव में फाइव ऐड करेंगे बना टेन। अब एक जो डिजिट आने वाली है वो छोड़ दी, एक डिजिट यहाँ पे। टेन की टेबल में ये कितने पर डिवाइड हो रहा है, सेवन पर, तो सेवन लेके देखते हैं। हाँ ये नज़र आ रहा है साफ, सेवन सेवन फोर्टी नाइन और seven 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 forty nine आएगा, सेवन हंड्रेड फोर्टी नाइन।
सेवन लिख दिया यहाँ पे। अब टेन माइनस नाइन वन, इधर बचा फोर, फोर माइनस फोर जीरो, तो वन वो स्मॉलेस्ट नंबर है, smallest required number is equal to one. अब थ्री टू फाइव जीरो में से वन माइनस करेंगे, थ्री टू फोर नाइन हुआ, और Square Root of three to four nine वही होगा जो यहाँ पर हमारा आया है, that is fifty seven. Done. Fourth part, fourth part में हमारे पास है eight hundred twenty five, two to जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, तो टू लेंगे, नाइन तो बड़ी वैल्यू होगी ना, टू टू जार फोर, टू एंड टू हुआ four, eight minus four four, pair उतारा ये। फोर की टेबल में एक डिजिट ये छोड़ दी और एक ही डिजिट हम छोड़ेंगे यहाँ पर। फोर की टेबल में ये जाता है टेन पर, तो दो डिजिट का तो लेना नहीं है, तो फिर टेन से एक कम नाइन, फोर्टी नाइन लिया मैंने, नाइन नाइन जार एटी वन, वन एट, nine four jar thirty six, thirty six and eight four forty one, बड़ी वैल्यू है तो नाइन नहीं लेंगे, एट लेंगे फिर। अब एट एट जार sixty four, four six, eight four jar thirty two, thirty two six thirty eight, three eighty four, eight, तो इधर भी एट सात के साथ हम लिख देंगे, ठीक है। फाइव माइनस फोर आया one, twelve minus eight four, borrow करेंगे ना इससे तो ये ट्वेल्व बन जाएगा, और ये थ्री बना, थ्री माइनस थ्री जीरो, तो required smallest number is forty one. Forty one इसमें से माइनस करेंगे तो हमें परफेक्ट स्क्वायर नंबर मिलेगा। Eight twenty five minus forty one, five minus one four, borrow करेंगे तो ये बना सेवन, ये बना twelve, twelve minus four eight and seven, seven eighty four again, ठीक है, सेवन एटी फोर। और इसका Square Root है वो कितना आएगा, वही नंबर जो यहाँ पर आया हुआ है ट्वेंटी एट आंसर, ठीक है। आंसर नंबर टू एक, आंसर नंबर वन ये हुआ। इसी तरह से यहाँ पर टू एंड वन इस पार्ट के लिए, ठीक है। लास्ट पार्ट है, ये बुकलेट तो भर गई, तो अब जो लास्ट है वो है फोर थाउजेंड।
पेयर बनाया, फोर्टी, अ, करके देखते हैं, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स छोटा है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन बड़ी वैल्यू हो गई, तो सेवन जा सिक्स लेंगे, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, इसी नंबर से मल्टीप्लाई किया हमने तब थर्टी सिक्स आया है। Ten minus six four, three बचा यहाँ पर, बोरो देने के बाद three minus three zero, pair उतार लिया, फोर हंड्रेड। सिक्स में सिक्स जोड़ेंगे आया ट्वेल्व, ट्वेल्व में क्या जोड़े, क्या लगाए यहाँ पर, एक डिजिट यहाँ छोड़ी, एक डिजिट यहाँ छोड़ी, ट्वेल्व की टेबल में जाता है थ्री पर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, तो वन ट्वेंटी थ्री करके देखते हैं, थ्री से ही लेंगे, थ्री लिया हमने, और ये थ्री कैसे आया है, हमने ट्वेल्व की टेबल में फोर्टी को डिवाइड करके देखा थ्री तक जाता है, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्सटी नाइन, ठीक है, ओके है, तो थ्री ले लिया यहाँ पर और यहाँ पर भी थ्री ले लिया, ठीक है। अब टेन माइनस नाइन आया वन, यहाँ बचा नाइन माइनस सिक्स थ्री, यहाँ पे बचा three, three minus three zero, subtraction की है, सिंपल। स्मॉलेस्ट रिक्वायर्ड नंबर, जो नंबर हमें चाहिए था कि जो इसमें से माइनस करेगी ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तो स्मॉलेस्ट नंबर थर्टी वन है, रिक्वायर्ड नंबर है, आंसर नंबर वन। अब हम फोर थाउजेंड में से माइनस करेंगे थर्टी वन को, टेन माइनस वन ये ऐसे करेगा, ये थ्री बना, ये टेन बना, ये बोरो करेगा, बोरो देगा इसको, ये हुआ टेन, अब ये इसको देगा तो ये नाइन हो गया, ये टेन हो गया, ten minus one nine, nine minus three six, nine का नाइन, थ्री का three, three nine six nine, done, three nine six nine. तो स्क्वायर रूट ऑफ थ्री नाइन सिक्स नाइन कितना होगा, इसका स्क्वायर रूट होगा जो यहाँ पर आया सिक्सटी थ्री। ये हमारा आंसर नंबर टू हुआ। तो आपको समझ में आ गया होगा। ऐसे कोई भी आप अपनी तरफ से नंबर लेकर के भी सम सॉल्व कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। तो ये अच्छे से देखिए और इसको समझिए, ओके। और फिर अपनी नोटबुक भी पर-, पूरी करते रहिए अभी साथ के साथ, नहीं तो बाद में फिर एक पहाड़ सा बन जाता है, सम्स होते नहीं है फिर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम करेंगे नेक्स्ट सॉल्यूशन। ये सॉल्यूशन नंबर फोर का फिफ्थ पार्ट है। Okay, bye.